हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel readable study point में और मैं हूं राजिद। और आज मैं लेकर आया हूं ब्रेकिंग न्यूज़ जो डायरेक्ट Bihar Board से आया है। Bihar Board ne liya एक बड़ा action. अगर एग्ज़ाम फॉर्म का कॉलेज में लिया जा रहा है ज़्यादा पैसा तो इस नंबर पर कॉल करें। तो चलिए जानते हैं Bihar Board ने कैसा action लिया है। तो देखिए, इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 फॉर्म भरने की प्रक्रिया बुधवार से शुरू हो जाएगी। फॉर्म 19 अगस्त से 28 अगस्त तक भरा जाएगा और जो इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए जो फॉर्म भराएगा 19 अगस्त से 28 अगस्त तक भराएगा। विद्यालय परीक्षा विद्यालय परीक्षा समिति के वेबसाइट पर फॉर्म लोड कर दिया गया है। फॉर्म को वेबसाइट से निकालकर प्राचार्य छात्रों को उपलब्ध कराएंगे और ये फॉर्म Bihar Board के द्वारा उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है और ये आपके स्कूल के प्राचार्य या कॉलेज के प्राचार्य आपको ये फॉर्म देंगे। लेकिन इसमें इम्पोर्टेंट बात देख लीजिए, इंटर के लिए नियमित व स्वतंत्र छात्रों को परीक्षा शुल्क 1220 रुपया है, जबकि फेल छात्रों को 920 रुपया शुल्क देना है। यानी जो अभी नए विद्यार्थी है तो उनको 1220 रुपया देना है और जो एक बार एक या दो बार फेल हो चुके हैं और वो फिर से एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उनको 920 रुपया देना है। ठीक, ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म में छात्रों को mobile number, email, Aadhaar number भरना भरा जाना है। और मैंने इससे पहले वाले एक न्यूज़ वीडियो में बताया है कि आप जब भी फॉर्म भरे भरे तो अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और आधार कार्ड से ज़रूर लिंक करें। आधार कार्ड फॉर्म में ज़रूर भरे, एकदम पूरा ये कंपलसरी है भरना, ताकि आपका जो ओरिजिनल मार्कशीट आएगा वो डिजी लॉकर में आएगा और डिजी लॉकर से आप किसी भी साइबर कैफ से उसको निकाल सकते हैं अपने ओरिजिनल मार्कशीट को। चलिए, लेकिन आगे इम्पोर्टेंट बात यह है कि Bihar Board का साफ निर्देशन है, निर्देश है कि यदि विद्यालय में निर्धारित शुल्क से अधिक पैसा लेता है तो इसकी सूचना छात्र प्रखंड शिक्षा पद पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारी या बोर्ड के नंबर पर फोन करके दे सकते हैं। ऐसा विद्यालय के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जाएगी। और जो विद्यालय शुल्क निर्धारित शुल्क से अधिक पैसा ले रहा है, जैसे कि किसी विद्यालय में दो हज़ार, पच्चीस सौ, तीन हज़ार, चार हज़ार ऐसा पैसा लिया जा रहा है बढ़ा चढ़ा कर अपना मन से, तो अगर ऐसा कोई विद्यालय में कर रहा है और अधिकतर ऐसा ही विद्यालय में किया जा रहा है, बहुत कम ही विद्यालय है जो निर्धारित शुल्क ले रहे हैं, तो उनको छोड़कर जो भी ज़्यादा पैसा ले रहे हैं जो विद्यालय, उनके छात्र उस विद्यालय या कॉलेज के खिलाफ कार्रवाई करे। बस एक कॉल करना है, आप अपने जो प्रखंड शिक्षा अधिकारी के पास भी कर सकते हैं या जिला पदाधिकारी के पास भी कर सकते हैं या डायरेक्ट बोर्ड ऑफिस में भी इसका शिकायत कर सकते हैं, और ताकि बोर्ड ऑफिस इस कॉलेज या विद्यालय के प्रति कार्रवाई कर सके, सख्त कार्रवाई कर सके और आपको उतना शुल्क नहीं देना पड़े, ज़्यादा शुल्क न देना पड़े, निर्धारित शुल्क ही देना पड़े, ठीक। तो अब आप सोचिएगा कि मैं नंबर कहाँ से लाऊं, कहाँ से कॉल करूं, तो बस आपको गूगल पर जाना है और आप जिस ज़िले पे है उस ज़िले का शिक्षा पद अधिकारी का नंबर सर्च करना है, आपको मिल जाएगा। या बोर्ड ऑफिस में आप डायरेक्ट करना चाहते हैं शिकायत तो वहाँ भी आप डायरेक्ट गूगल पर जाकर सर्च कीजिए बोर्ड ऑफिस का नंबर, Bihar Board ऑफिस का नंबर, आपको वहाँ से भी मिल जाएगा, ठीक। और अगर आप सोच रहे हैं कि स्कूल में ही किसी कर्मचारी से ये शिकायत करें तो नहीं, वहाँ से आपको कुछ नहीं होने वाला है। सबका मिली भगत रहता है, सब एक दूसरे से मिले रहते हैं, कोई किसी का शिकायत बोर्ड ऑफिस तक नहीं पहुँचाएंगे। तो आप स्कूल में बहस करने से अच्छा या मास्टर से कोई वाद विवाद करने से अच्छा है कि आप डायरेक्ट जिला पदाधिकारी या Bihar Board के ऑफिस में डायरेक्ट ये बात बताएं, ठीक। अगर आप स्कूल में या कॉलेज में किसी शिक्षक से या क्लर्क से इस बात पर मतभेद करते हैं तो शायद वो आपका फॉर्म भी ना भरे या कुछ गलती कर दे ता, ताकि आपको फिर एक साल पीछे हो जाए, तो ऐसा काम ना करें, डायरेक्ट बोर्ड ऑफिस में इसका कंप्लेन करें। तो ये थी आज की ब्रेकिंग न्यूज़, और ऐसा ही Bihar Board से न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे और हमारे चैनल को subscribe कर दे, और Video पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त लोग का भी ज़्यादा पैसा बर्बाद न हो पाए। ओके, आज भर के लिए इतना ही। गुड बाय, जय हिंद।